कर चुकी है और आंसू ग्यास के गोले भी छोड़े गए हैं लेकिन परिस्थितियां बेकाबू पूरी तरह से सांदोलन में आईए आपको सुनाते हैं योगेंद्र यादव जो इस सांदोलन में सक्रियत है काफी उनसे बात कि हमारे से योगी ने क्या कह रहें सुनुए हमने तै किया था कि जिस बेरी केड़़े हमारे को एक महीने से पहले रोका गया उस बेरी केड़ से हम आगे बढ़ेंगे बाकी जगों पे दो महीने हमारे यां पे डेड़ महीना हो गया है जहां हमें रोका गया था उस बैरिकेट से आगे बढ़ेंगे हमने तैय किया था कि किसान अपने वाहन में आगे बढ़ेगा और आज का दिन गण तंत्र दिवस पिछले 72 सालों से तंत्र उपर हो गया गण बेचारा दब गया है लेकिन आज उस गण को पुनर स्थापित करने के लिए आ रहे हैं इस देश का अंतिम व्यक्ति, मजदूर, किसान गण को स्थापित करने के लिए तो गण की सर्वोचता का आज उत्सव मनाने हम सब निकले हैं अद्बुत दिखाई दे रहा है, एक तरफ जवान है, सड़कों पर किसान है, जय जवान जय किसान जो कहा जा रहा था, असकार हो रहा है इक यही है, गणतंत्र दिवस की परेड निकालना सिरफ YUNIFORM वाले जवानों का काम नहीं है किसानों का भी है, उनके हाथ में भी तिरंगा है, इनके हाथ में भी तिरंगा है, इससे सुंधर दृष्ञे किसी गणतंतर के लिए हो नहीं सकता सवाल तो बहुत अच्छा है लेकिन आपको सरकार से पूछना चाहिए हमने तो एक फरवरी की डेट और दे दी है और कहा है कि हम किसान तो यह योगेंद रयादर से कुछ देर पहले की बात चीत थी यह तस्वीरे में आपको लाल किले की दिखा रहे हो साथी आइचियों की लाल किले में जिस तरह से अभी आंदोलनकारी पूरी तरह से गुसाय है इदे कि लाल किले की प्राचीर है अब आपको वहाँ पर CPIM का जंडा भी दिख रहा है कुछी देर में हमारे साथ हमारे से योगी जुड़ेंगे तो हम आपको तस्वीरों और जो कुछ वहाँ पर इस वक्त हो रहा है वो दिखाएंगे लेकिन पुलिस की मौझूदगी है सबा आकर वहाँ पर अपना जंडा लगा रहे हैं और ये तस्वीरे पूरे देश की सामने है आज बहतरवा गरतंत्र दिवस है पूरा देश इस जश्न में शामिल था राजपत से भव्य तस्वीरे हिंदुस्तान की परेड की आ रही थी लेकिन उसके बाद जो तस्वीरे आनी शुरू हुई है सिर्फ कुछ जगों पर किसान